Dileep tailors and boutique को सब्सक्राइब कीजिए इस रेड बटन को दबाकर और उसके बाद क्लिक कीजिए इस बेल आइकन पर ताकि हमारे हर एक लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राजन, आप देख रहे हैं dileep tailors and boutique. और फ्रेंड्स आज के वीडियो में देखेंगे कि हम साइड चैन वाला ब्लाउज किस तरीके से बना सकते हैं। यहाँ पर साइड चैन लगाने के लिए बताएंगे, जिसमें देख सकते हैं आप ये ब्लाउज का फ्रंट पार्ट है जिसमें हमने ऊपर नेट लगाया है और ये बैक साइड का पार्ट है। पहले हमें इसको जॉइंट करना होगा शोल्डर से, उसके बाद इसमें आस्तीन की फिटिंग करनी होगी और उसके बाद हम इसमें चैन लगाएंगे। तो ये बैक साइड का पार्ट है, नीचे रखना है बिल्कुल सीधा, और उसके बाद ऊपर रखेंगे हम बैक साइड उल्टा रख करके हम यहाँ पर शोल्डर से इसको जॉइंट करेंगे। अब ठीक इसी तरीके से दूसरे साइड के भी शोल्डर को हमें जॉइंट कर देना है और उसके बाद करेंगे इसमें आस्तीन की फिटिंग। तो ये इस प्रकार से शोल्डर से जॉइंट करने के बाद पहले आस्तीन की फिटिंग यहाँ पे कर लेंगे। एक साथ आस्तीन की फिटिंग करनी है, उसके बाद साइड फिटिंग होगा और इसी में हम चैन लगाने के लिए बताएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे साइड चैन लगाने के लिए आस्तीन को इसी तरीके से फिट करना बहुत ही ज़रूरी है। पहले आस्तीन फिट करना अनिवार्य होगा यहाँ पर। तो ये नेट का आस्तीन है जो हमने यहाँ पे बनाया है, तो नेट के आस्तीन को यहाँ पे फिट कर देते हैं। हल्का हल्का खींचते हुए हम आस्तीन को यहाँ पे फिट करेंगे। इस तरफ भी हल्का सा खींचते हुए आस्तीन को फिट करना है। फ्रेंड्स यहाँ पे मजबूती के लिए हम दोबारा एक सिलाई इसमें चला लेंगे। तो ये देख सकते हैं आप आस्तीन की हमने फिटिंग कर दी है। ठीक इसी तरीके से दूसरे साइड का भी आस्तीन हमें फिट कर देना है। तो यहाँ पर दोनों तरफ स्लीव्स की फिटिंग हो चुकी है फ्रेंड्स। अब देखेंगे चैन लगाने के लिए। आप सभी लोगों के काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आए थे कि सर साइड जिप बताइए किस तरीके से लगाना है, तो आज के वीडियो में देखेंगे। वीडियो को कंप्लीट देखिएगा।
यहाँ पर फ्रेंड्स एक जानकारी मैं आप लोगों को दे देता हूँ, ये जो चैन है ये हम राइट साइड में लगाएंगे। ध्यान देंगे ब्लाउज को जब हम अपनी तरफ रखें, जिस तरीके से मैंने रखा है यहाँ पर, तो अपनी राइट साइड में इस चैन को लगाना है। अपनी तरफ से राइट साइड का मतलब है इस साइड पे हम इस चैन को लगाएंगे। लेकिन जब इस ब्लाउज को पहना जाएगा तो ये जो चैन है ये लेफ्ट साइड में आएगा। तो आमतौर पर इसी तरीके से लगाया जाता है क्योंकि लेफ्ट साइड से इस चैन को ऊपर नीचे करना बहुत ही ज़्यादा आसान होता है। राइट में इसे बहुत कम लगाया जाता है, राइट में भी लगा सकते हैं लेकिन इस तरीके से हम इसी साइड में इसको लगाएंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे ध्यान देंगे, यहाँ तक हमें इसमें सिलाई लगा देना है। सबसे पहले आस्तीन से एक इंच नीचे तक, तो ये सिलाई लगा लेंगे, गोलाई बराबर नाप करके आस्तीन की फिटिंग भी साथ में ही कर देंगे। इस प्रकार से आस्तीन तक पूरी सिलाई इसमें लगा देंगे। उसके बाद चैन इसमें लगाते हैं। अब यहाँ पर हम इसको मोड़ करके चैन के लिए निशान लगाएंगे। तो ये बिल्कुल सीधा निशान, डॉटेड निशान यहाँ पे लगा लेना है, ये इस प्रकार से, और नीचे वाले भाग में भी इस निशान को लगा लेना है। तो ये जो निशान हमने अभी लगाया इतना ये मुड़ जाएगा और मोड़ने के बाद हम इसमें चैन फिट कर देंगे। तो ध्यान देंगे ये जो चैन है ये किस तरीके से फिट होगा, इस प्रकार से निकाल लेना है और इसका जो ओपन साइड है वो नीचे की तरफ रहेगा, इसका ध्यान रखना है हमें। ओपन साइड नीचे की तरफ रख करके इस चैन को फिट करना है। उसके बाद ये जो चैन है इसको आगे की तरफ सरका देना है और फिर इस सिलाई को हम आगे बढ़ा देंगे, क्योंकि वो जो चैन का रनर है ये काफ़ी परेशान करता है फिट करने के लिए, तो उसको हम आगे की तरफ सरका देंगे। अब दूसरे साइड भी इसमें हमें सिलाई लगा देनी है। वापस से ये चैन जो है हम पीछे की तरफ ढकेल देंगे, ये इस प्रकार से। उसके बाद इस सिलाई को कंप्लीट कर देना है।
यहाँ पर आप चाहें तो मजबूती के लिए दोबारा सिलाई लगा सकते हैं, वैसे आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो इस तरीके से जो है फ्रेंड्स यहाँ पे हमने चैन को फिट किया है। तो ये जो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख रहे हैं इस चैन को फिट होने के बाद ये इस प्रकार से आप रनर के सहारे से इसको ओपन कर सकते हैं। अब देखेंगे फ्रेंड्स यहाँ पे एक साइड तो हमने चैन लगा दिया है, लेकिन चैन लगाने के बाद साइड फिटिंग कैसे करेंगे ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है चैन लगाने के बाद। तो एक साइड तो हमने इसमें चैन लगा दिया है, इधर अब हम बिल्कुल भी थोड़ा बहुत भी सिलाई नहीं चला सकते हैं, तो जो भी हमें फिटिंग करनी है वो दूसरे साइड करनी है। इधर जितना भी सिलाई हमें साइड फिटिंग के लिए दबाना होता है, जितना कपड़ा हमने मार्जिन दिया है उतना मोड़ करके हमने इसमें चैन लगा दिया है। तो इधर कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है, दूसरा जो साइड है उधर साइड फिटिंग करेंगे। तो यहाँ पर अब मेज़रमेंट ले लेंगे चेस्ट और कमर का। जैसे कि यहाँ पे देखते हैं कमर 28 इंच है तो यहाँ पर 14 पे निशान लगाएंगे और 27 होगा तो 13.5 पर, इसका ध्यान रखना है। जो भी आपका साइज़ है तो आधा पे यहाँ पे निशान लगाना है। जैसे चेस्ट साइज़ की यहाँ पे बात कर लेते हैं, 32 है तो 16 पे लगाएंगे, 31 है तो 15.5 पे। इस तरीके से आपको यहाँ पर आधा करके निशान लगाना है। और आस्तीन की गोलाई भी यहाँ पे साथ में नाप लेते हैं। ये जो ब्लाउज है इसकी आस्तीन की गोलाई सवा पाँच इंच की है तो सवा पाँच पे यहाँ पर निशान लगा लेंगे। उसके बाद तीनों निशानों को मिलाते हुए यहाँ पर साइड फिटिंग कर देनी है। तो ये इस प्रकार से फ्रेंड्स यहाँ पे साइड फिटिंग की एक सिलाई हमने लगा दी। मजबूती के लिए आप चाहें तो यहाँ पे एक दो सिलाई और लगा सकते हैं। और इस प्रकार से जो है आप साइड चैन वाला ब्लाउज बना सकते हैं। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये ब्लाउज रेडी है। ये जो साइड चैन वाला पैटर्न है ये आमतौर पर Boat neck, High Neck वाले ब्लाउज में ज़्यादा यूज़ होते हैं। तो इस तरीके से आप भी चैन लगा सकते हैं, बहुत ही आसान तरीका है। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की वीडियोस आपको हमेशा मिलती रहें।